कौन से विकास हुआ है आप बता दीजे हा मत करिये पूछ रहूं आपसे कौन से विकास हुआ है फिर मैं बताऊंगा ना राम को कोट के चकर लगाने पड़े है आपके पास जवाब आपने क्यों राम जी को कोट के चकर लगवाए तो सरकार ने नहीं बनवाया राम मंदिर र बारा मत बोलिएगा जूता लेकर जेम में उल्टी वाली जेम में इंतिजार कर रही है कि एक बार परचार तो हो समझ रहे हैं पीछे वाली जेम में धरके घुम रही है और वही हालत होगी को भी सरकार देश में कोई भी सरकार हो जो किसान से उलजेगी किसान से टकराईगी न को इसका अस्तित्व रहेगा यह बात दिखाना चाहता है देश का किसान देश के राश्च्यपती साइंटिस्ट हुआ करते थे और आज क्या है देश के प्रधान मंतरी चाय बेखने वाले हैं और गिरह मंतरी तड़ी पार हैं बहुत अच्छा लगता है ना आपको सुनने में लगता है बोस्षंवानित है बदलं महुदे आपके बंगाल पोफ़च चुका है और आप धियान रוכिए का लेकिन आगर आपने बाझत वालों को मौका दिया T Caro ौो जो नाम बदलिवल बंगाल पहुच़ा है न वह बंगाल का नाम बदल के कंगाल कंगाल कर देगा इस रं बेहन बेटियों की इजत आबरू सुरक्षित नहीं है तो ऐसा उत्तर प्रदेश का मॉडल हमें कहीं और नहीं चाहिए और अगर आपने बंगाल के बजाए बिहार के बजाए चुनाब प्रजार कंडे के बजाए अगर आपने उत्तर प्रदेश पर ध्यान दिया होता ना तो आप बता दिजे पूच रहा हूं आप से कौन सा विकास हुआ है फिर मैं 417 वाइगार भाई आपoru あप मुझे बता कहां से बढ़कार ऑपाक नेता को लाकर बिठाओ ना एक दिन राम जितने भी भाए वीडियो को देखलेएं सबी को देखलेगा। पुरानी वीडियो में जब भी पूछ Focus यह से 111 ठ करोड जंदा की आस्ता का प्रतीक एं भगवान शुरी-राम हिंदु हो मुसलिम हो चाहे सिख हो चाहे इसाई हो समझ रहें आप राम का आपने नाम लिया एक बात मुझे बताईए जब आप तीन तलाक का मुद्ध कोट से पारिद करा सकते हैं तो क्या आपकी सरकार की इतनी अवकात नहीं है कि भगवान श्री राम का मुद्ध कोट नाली स्क्वाrare, क्या भी, विकास का या अधिसू कि बात बसुद्जाये परोब हमा स्कार और कला में सर्केफास के आगे, यहीं में सकत्ता थारे बानेती कि बाट करने-भूर चंह में तो वो ही विकास दिखेगा, यह है इनका विकास, आज देश की गरीब जंता की वह आलत है कि जेम में अगर पांच उर्पे भी ना हो ना तो अगर आप सोचलने की बात गिनाने वाले थे मुझे पता आप के मुझे से पता चल गया था, समझ रहें, आप सोचलने की बात करने बहाले थे तो गरीब जंता कर वो आल लै कि अगर जैम में 5 उर्पे भी ना ओ तो गरीब आदमी सो चाल ले भी नीजा सकता तो आपने गरीब आदमी के लिए करगा क्या है अगर भारत ये जंता पर्टी के पास कोई मौडल है सिक्षा के नाम पर स्वास्त के नाम पर रोजगार के नाम पर और बेरोजगारी के नाम पर या देश के किसान के नाम पर तो आप उस पे चुनाव लड़िये ना हिंदू और मुस्लिम के नाम पर कब तक चुनाव लड़ा जाएगा देश में आपको शर्म मानी चाहिए कि माकाली भी एक है और राम भी एक है हिंदू मानने वाला माकाली को भी मानता है राम को भी मानता है देश की 133 करोड जनता हिंदू मुस्लिम सी किसाई सभी धर्मों में विश्वास रखती है और देश के प्रधान मंतरी जी को तो बिल्कुल शरमानी चाहिए कि किसानों को छोड़कर वहां जाना उचित नहीं था क्या आप अपने दिल पर हाथ रखके बोलिए क्या प्रधान मंतरी मोधी को चुनावी रेली करनी जरूरी थी या किसानों से पहले उनकी बात को जानना जरूरी था यहां भी तो आसकते थे एक बार कि आपकी क्या समस्या है पहले आप बताएए जब आपकी समस्या का समादान होगा तब देश में चुनाव होगा तब मैं मानता कि प्रधानमंत्री जी देश हित्मे कार्रे कर रहे हैं और देश के लोग उनके साथ खड़े भी होते आप बंगाल से आयें किस तरह का महौल है? महौल पूरी तरह के से बीजेपी के लिए खराब है आप ये समझिए पब्लिक जूता लेकर जेम में उल्टी वाली जेम में इंतिजार कर रही है कि एक बार परचार तो हो समझ रहे हैं? पीछे वाली जेम में धरके घुम रही है और वही आलत होगी जैसी भाजपा की सरकार जाईगी न देश से आप ये समझिएगा जो बोलेंगे न भाजपा के पक्स में पब्लिक यहां अडा के रखेगी जूता जहां दिखेंगे न कि देश कैसे भिका मुह में तो बात की बात है चाचा पहले तो सर पही पड़ेगा इनके कि रेलवे कैसे भिका एर इंडिया कैसे भिका MTNL कैसे भिका BSNL कैसे भिका एक बात आप मुझे बताइए कॉंसेप्ट के थूरू समझिए आपने मुझे दसूर पे उधार दिये अगर मैं आपके दसूर पे लेके भग गया तो आप मेरे घर पहुंच जाएंगे मेरे घर पे जाएंगे मेरे घरवालों से कहेंगे कि आपका मेरे दसूर पे लेके आया तो आप मेरे घर पे जाके अपने दसूर पे लियाएंगे लेकिन देश को चलाने वाले जो अब लोग है इनके तो ना कोई आगे है ना पीछे है तो भाईया बेक दी रेल, बेक दी आ एरपोर्ट, बेक दी आ बीसनेल, तो कल को जब देश बिकेगा, तो जब देश बिकने के बाद आप किसका गलेबान जाके पकड़ेंगे, कि अगर रेलवे बिकी तो क्यों बिकी, एर इंडिया बिकी तो क्यों बिकी, और जब रेलवे ब गई तो रेल मंत्री को काईबात की तंखवा जब देश में आप सभी चीजों को प्राइवेटाइजेशन कर रहे हैं तो मंत्रियों को तंखवर वेतन बत्ता काईबात का सरकार भी प्राइवेट कर दो ना परदान मंत्री भी प्राइवेट चुलेंगे जब देख रेख ही कर हुआ हैं मैं पानी वाला साप नहीं हूं समझ्ञें और अब मोदी जी को रचेंगे और आप एंफेंगे यू प conflicts कि सांके नाम पर ना इनकी मुँ में सत्पभ फैविको लटक जाता है कल छाता है कल ये से ऑबाज निकलती किसानों कि नाम पर तो गर इनके आगे माईक लगा दो तो इनको ऐसा हो जाता है कि में खासी है गले में दर्द हो जाता है इनके निकल जाते हैं ये और आप ये देखे राजनिती करने के लिए कैसे कोबरा आगे आ रहे हैं अरे कोबरा जी आप भी तो समझे आप कोबरा नहीं आप द देश में दुबारा खुले और मुकुल राय जैसे आरोपी जो आज बीजेपी का दामन था में बैठे हैं कैसे खुले हम अराम से बैठके घुम रहे हैं क्या मुकुल राय के ओपर कानुन कारवाई नहीं होनी चाहिए बीजेपी कौन सा वसिंग पाउडर बना रही है है क्या पतंजली का वसिंग पाउडर भी बन नहीं गया गिपतंजली के गौउझम उत्र में डुबा डुबा के निकाल रहे हैं कि एकदम पवित्र हो रहे हैं बताईए न आप मुझे तो कौन सा ऐसा वसिंग पाउडर है कि सारे आरोपी इदर जा रहे हैं और उदर साफ होकर आ तो यह कॉंसेप्ट है इनका सिधे तोर पर की देश के अंदर यह पहले लोगों को परिशान करते हैं जब लोग परिशान होते हैं तो सत्ता के पास पहुंचते हैं और सत्ता उनको ऐसे प्रश्राइज करती है कि आप पार्टी जॉइन करिए आपके उपर से सारे आरोप साफ तो पहले परिशान भी यही करते हैं समाधान भी खुद देते हैं अगर अगर आप कानून बापस नहीं लेती है सरकार तो किसान हर राज्य में इसी तरह से बीजेपी के खिलाब कैमपेन करेंगे उसको बिल्कुल नहीं करना चाहिए क्या जब यहां पर नहीं सुनी जा रह दिल्ली जा चुका है दिल्ली घुसता है तो मारा जाता है किसान को हर्याना पंजाब से पहले दिन आता है तो मारा जाता है किसान को अरे किसान पिटने के लिए नहीं बना किसान देश के खुबरा बता रहा है आप यह बास समझे देश के अंदर सौ दिन हो गए देश के कि की बेशर्मी के और देश के अंदर सो दिन से जादा देश के किसान या सडकों पर बैठे हुए हैं लेकिन सरकारे इतनी नाकारे इतनी निकमी सरकार देश के इतिहास में पहली बार वो देश के प्रधान मंतरी जो एक और देश का किसान सडक पर बैठा है लेकिन किसान को एक बार आप आजाएं, आपको बंगाल जाना जरूरी है, आपका बंगाल दौरा जरूरी है, अरे देश के अंदर तो हर छे महीने के बाद कही न कहीं चुनाव होते हैं, चुनाव तो दुबारा भी आ जाएंगे, लेकिन जो देश के किसान के जो तीन सो से जादा किसान करें मतलब किसान को जबाब दिल्ली बॉर्डर पर एक बात मुझे बताईए अगर प्रधान मंतरी मोधी जी कह देंगे कि तीनों किर्शी काले कानून वापस तो क्या किसान बंगाल जाएगा बंगाल में खड़ा हुआ है की इलेक्शन के लिए को इनके घर से क्यों जाएगा महाँ पर तो ये प्रधान नहीं देंगे, तो किसान बंगाल भी जाएगा, असं भी जाएगा, तमिल्なडू भी जाएगा, केरला भी जाएगा पुड़िचेरी भी जाएगा. क्श्मीर से कन्या कुमारी तक किसान जाकर अपना वर्चस्व दिखाएगा, कि क्या ताकत है किसान की, और किसान से उलजने वाली सरकार की हालत क्या होगी ये किसान आपको दिखाएगा कि जो भी सरकार देश में कोई भी सरकार हो जो किसान से उलजेगी किसान से टकराएगी ना उसका कोई वर्चस्व रहेगा ना कोई इसका अस्तित्व रहेगा ये बात दिखाना चाता है देश का किसान तो एक बात मुझे बताईए तो ये क्या राजनिती की कोई डिगरियां दी जाती है एक समय वो था कि देश को चलाने वाले देश के प्रधानमंत्री स्चव खुआ करतेoccup प्रेजिडैन्ट देश के राष्चवपति स्चुआ करते थे और अज क्या है देश के प्रधानमंत्री चाए चाई बेगने आपका तो बस नी चलता आपने लोगों ने तो चाटू कारिता कि सारी तो वोट देने के लिए परिशान किस ने करा अब आप यह आप समझी नहीं पा रहें आपके माध्यम से नेशनल चैनल को संकेत है नेशनल चैनलों को संकेत है तो हमने कौन से डिरे अरे भाईया सुनिए अगर हम डरते नहीं तो हम बोलते नहीं मैं कै Norman, हम डरते तो हम बोलते नहीं हम तो खुल जाहिया बोलते और देश के किसान के समर्तन में बोलते हैं आरे भाई आप सुनिये देश के अंदर भगत सिंग को कोई चुनावी लेक्षन नहीं लड़ना था देश को अजादी दिलानी थी राजगुरु सुखदेव को कोई चुनावी परचार नहीं करना था देश में लेक्षन नहीं लड़ना था चाही चंदरशे का रदात को लेक खराब हो जाएगी और हमें सरॉनक को खराब नहीं होने देना देश को बचाके रखना है बरकरार करके रखना है। एक बात मुझे बताएं पिछले साथ सालों में देश के फायदे के तहत नाम बदलने के लाबा कौन सा फाइदा इस देश ने देखा एक ऐसे मेडिकल कॉलिज का नाम बताईए जो प्रधानमंतरी मोधी जी के दौरा बनाया हूँ एक ऐसे होस्पिटल का नाम बताईए जो प्रधानमंतरी मोधी के दौरा बनाया हूँ एक ऐसे नए एरपोर्ट का नाम बताईए जो प्रधानमंतरी मोधी के दौरा बनाया बिश्व गुरू बनाएंगे ऐसे बनाएंगे कि देश के किसान को सड़क पहला के भी ठाल देंगे या ऐसे बनाएंगे को मौका दिया तो वो जो नाम बदलू बंगाल पहुंचाए ना वो बंगाल का नाम बदल के कंगाल नहीं कर देगा बंगाल को ही कंगाल कर देगा इस बात को आप समझिए और आप कहते हैं खूब भालो खूब भालो वहां कुछ भी भालो नहीं बचेगा क्योंकि रंगा बि बेची बेचा हवाई अड़ा देश का कोना कोना